विद्यार्थियों, पिछली वीडियो में हमने आपका जो विषय लिया था वो था हिंदुस्तानी संगीत के संदर्भ में पंडित विष्णु नारायण भातखंडे जी ने जो नियम या सिद्धांत बताए उन पर हमने चर्चा की थी। ये नियम मुख्यतः चालीस नियम उन्होंने बताए हैं, तो इसमें से हमने बीस नियमों की चर्चा पिछले वीडियो में की थी। अब बाकी के नियमों या सिद्धांतों के बारे में आज चर्चा करेंगे। हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में की एक विशेषता ये भी है कि इसमें जब जैसे बताया था आपको कि अलग-अलग प्रहर में जो राग के अपना एक नियत समय रहता है, तो जब अगले प्रहर के रागों में के जब राग गाए जाते हैं तो उस समय पिछले प्रहर के जो अंतिम भाग में आने वाले रागों में हम देखते हैं कि धीरे-धीरे द्विस्वर रूपी स्वर आने लगते हैं। यानी कहने का अर्थ ये है कि यानी जैसे मध्यरात्रि के कोमल ग नी वाले राग शुरू करने के पूर्व हम देखते हैं कि जब मध्यरात्रि के ये ग नी वाले राग का समय प्रारंभ होगा तो उसके पूर्व खमास थाट के जो अंतिम राग हैं उनमें दोनों गंधार और दोनों निषाद का प्रयोग होना शुरू हो जाता है। तो ऐसे जो राग होते हैं वो एक थाट से यानी दूसरी थाट में प्रवेश कराते हैं, तो इनको जो है परमेल प्रवेशक राग कहा जाता है। तो ये हिंदुस्तानी संगीत पद्धति की एक बहुत विशेषता है। अगला कि प्रायः पूर्व राग और उत्तर राग जो हैं वो परस्पर एक तरह से जवाब होते हैं, यानी प्रातःकालीन बिलावल का जो सायंकालीन जवाब है कल्याण, इसी तरह सारंग का जवाब है कान्हड़ा, तो प्रातःकालीन भैरव का जवाब है सायंकालीन पूर्वी। अगला नियम है कि प्रत्येक जो है कि प्रातःकालीन रागों में कोमल रे और ध की प्रबलता दिखाई देती है और इसके विपरीत सायंकालीन रागों में तीव्र गंधार और तीव्र निषाद की जो है प्रबलता दिखती है। चौथा कि सायंकालीन संधि प्रकाश रागों में कोमल मध्यम का प्रमाण जो है बिल्कुल कम होता है, यानी सायंकालीन संधि रागों में तीव्र मध्यम का वर्चस्व दिखेगा। इसके विपरीत प्रातःकालीन संधि प्रकाश रागों में तीव्र मध्यम का प्रमाण कम होता है और उसमें शुद्ध मध्यम ज़्यादा प्रबल होता है।
अगला यह है कि राग में यदि स्वर कम लगता है तो उसे वर्ज या कहा जाए, या अधिक कम उसका और कम प्रयोग होता हो तो उसे दुर्बल कहते हैं, और यदि उसकी मात्रा, स्वर की मात्रा उसको अधिक मात्रा में प्रयोग किया जाता है तो उसे प्रबल कहा जाता है। तो इसमें राग में जो स्वर लगते हैं उसकी कम और अधिक लगने की मात्रा के अनुसार उसे प्रबल, दुर्बल अथवा सम जो है कहते हैं। अगला नियम है कि राग विस्तार में तिरोभाव को जब साध कर रंजकता बढ़ाने के लिए वादी स्वर के अतिरिक्त अन्य स्वरों को जो है आगे लाया जाता है। और इन रागों में हम देखते हैं इनमें कण का भी बहुत विशेष महत्व होता है और कहीं-कहीं तो कण के प्रयोग से जो है राग भेद भी हो जाया करता है। अगला कि रात्रि के प्रथम पहर में गाए जाने वाले रागों में जहाँ दोनों मध्यमों का प्रयोग मिलता है, वहाँ हम ये देखते हैं कि शुद्ध मध्यम तो आरोह अवरोह दोनों में प्रयुक्त होता है, लेकिन तीव्र मध्यम जो है वो केवल आरोह में प्रयोग होता है। यानी यदि दोनों मध्यम लगते हैं तो आरोह में तीव्र मध्यम लगेगा और शुद्ध मध्यम जो है वो आरोह अवरोह दोनों में प्रयुक्त हो सकता है। अगला नियम है कि रात्रि के प्रथम पहर में गाए जाने वाले दोनों मध्यम वाले रागों में अरोहे तु निवक्रम स्याद अवरोहे ग वक्रितम, इस तरह का नियम लागू होता है। यानी ऐसे रागों में निषाद तो आरोह में दुर्बल रहता है एवं अवरोह में गंधार जो है वो दुर्बल होता है। अगला नियम है कि दोनों मध्यम वाले रागों के के जो अंतरे होते हैं, यानी देखो कोई भी राग की हम बंदिश देखते हैं तो उसमें स्थायी अंतरा जो भाग, दो भाग होते हैं, तो अंतरों में बहुत कुछ साम्यता रहती है और जो उनकी भिन्नता है वो आरोह में ही एक तरह से रागों की भिन्नता जो है आरोह में ही स्पष्ट दिख, दिखती है। अगला नियम है कि उत्तर रागों का राग स्वरूप अवरोह में और पूर्व रागों का राग स्वरूप आरोह में स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ता है। सायंगे अगला जो नियम है वो है कि सायंगे रागों में, यानी जो सायंकालीन राग गाए जाते हैं उनमें तार षड्ज की प्रबलता दुसही होती है और प्रातः रागों में इसी स्वर की प्रबलता अतिशय रंजक होती है। यानी प्रातःकाल में अगर ये इस तरह का प्रयोग होगा तार का तो वो अच्छा लगेगा, लेकिन रात में अगर सायंकालीन रागों में ये प्रबल तार षड्ज की प्रबलता होगी तो वो थोड़ा अजीब लगता है।
इसी तरह दोपहर बारह बजे के उपरांत क्रमशः सा, मा, प स्वरों की प्रबलता जो है वो बढ़ती जाती है। और यही बात हम देखते हैं कि मध्य रात्रि बीत जाने के बाद भी दिखाई पड़ती है और अपराह्न काल के रागों में आरोह में रे और ध स्वर दुर्बल अथवा वर्ज्य हो जाते हैं। और ठीक दोपहर को ऋषभ और निषाद ये स्वर बहुत प्रोमिनेंट यानी जोरदार हो जाते हैं। अगला नियम है कि पूर्व रागों में जो महत्व सा और प का होता है, वही उत्तर रागों में प और सा का होता है। यानी पूर्व रागों में सा और प का जो महत्व है, वही उत्तर रागों में प और सा का है। जिस राग का विस्तार मंद सप्तक में अच्छा विस्तृत दिखाई देता है, उसकी प्रकृति गंभीर होती है। यानी जिन रागों का विस्तार हम मंद सप्तक में देखते हैं तो उस रागों की प्रकृति जो है वो गंभीर मानी जाती है। और जिनका चलन हम देखते हैं कि तार सप्तक की ओर अधिक होता है, वो जो है थोड़े चंचल प्रकृति के राग माने जाते हैं। रागों में ध और प स्वर प्रबल होने पर प्रातःकालीन की छाया पड़ने लगती है। ये स्वर जो है उत्तरायण प्रधान रागों में अतिशय विचित्रता उत्पादक होते हैं। इनका महत्व कम करने के लिए पूर्वांग की गंधार से उनका उनका संयोग या उनकी संगति जो है की जाती है, तब उनका महत्व थोड़ा कम होता है। एक विशेषता यह है कि हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में राग की अपेक्षा ताल का जो है महत्व कम होता है, यानी राग जो है वो उसकी अपेक्षा, ताल की अपेक्षा राग को महत्व दिया जाता है, जबकि कर्नाटक के संगीत में ताल को राग की अपेक्षा अधिक महत्व दिया जाता है। अगला नियम है कि कोमल धैवत और तीव्र गंधार वाले रागों में पंचम कभी क्वचित मतलब कभी कभी ही वर्जित किया जाता है और जहाँ ये वर्ज होता है वहाँ इसकी पूर्ति दोनों मध्यम को की जाती है। यानी कि अगर इस तरह के राग होंगे जहाँ उसमें पंचम वर्ज होगा, कोमल धैवत और तीव्र गंधार वाले राग, तो वहाँ अगर पंचम अगर वर्ज्य होगा तो दोनों मध्यम लिए जाएंगे उस राग में। अगला नियम है कि कोमल निषाद वाले रागों में आरोह में अनेक बार तीव्र नी का यानी शुद्ध नी का प्रयोग होता है। जैसे यह प्रायः प्रयोग काफ़ी और खमास थाट के रागों में दिखाई दिए दिख, दिखाई पड़ता है। और अगला नियम है कि तीव्र मध्यम वाले रागों के अंतरे अनेक समय गंधार से जो है प्रारंभ करते हुए मिलते हैं, यानी जिनमें तीव्र मध्यम की प्रधानता रहती है। जैसे आप कल्याण के देख लीजिए तो वहाँ पर गंधार से जो है देखते हैं कि अंतरे का उठान जो है वो गंधार से होता है। तो इस प्रकार जो है ये हिंदुस्तानी संगीत पद्धति यानी उत्तर भारतीय संगीत पद्धति की मुख्य जो है नियम या सिद्धांत है, जो कि उसे कर्नाटक संगीत पद्धति से अलग करते हैं। Thank you.